हेलो दोस्तों, welcome back to new video. उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। कैसे हैं दोस्तों आप सब भी नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। दोस्तों आप लोगों को पता है नई वाली Bajaj Pulsar N160, N150 Indian market में लॉन्च हो चुकी है, जिसमें आपको नया वाला जो स्पीडोमीटर है वो आपको देखने को मिलता है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले pulsar n125 के बारे में। जी हाँ दोस्तों, हम इस वीडियो में N125 के बारे में बात करेंगे, जिसका वेट काफ़ी दिनों से है इंडियन मार्केट में। N150 में हमें क्या क्या देखने को मिलेगा इस वीडियो में मैं आपको आज के इस वीडियो में डिटेल्स में बताने वाला हूँ। तो चलिए फिर इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों अगर चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करिएगा, बेल के आइकन को ऑन कर लीजिएगा, ताकि ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियो के नोटिफिकेशन भी आप तक पहुंचते रह सके एंड आप मेरे वीडियो से अपडेट रह सकें। तो चलिए फिर आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। बात करते हैं दोस्तों pulsar n125 के बारे में। सबसे पहले अगर हम बात करें लुकिंग एंड डिज़ाइन के बारे में, तो N one one twenty five का जो लुक एंड डिज़ाइन है आपको सेम वैसा ही मिलेगा जैसा डिज़ाइन आप लोगों को दोस्तों pulsar n160 में मिलता है। और बहुत सारे लोग होंगे जो कमेंट करेंगे कि भाई बेफालतू की वीडियो बना रहे हो, फेक वीडियो बना रहे हो, तो उनके लिए एक हिंट भी दे देता हूँ। पता है आपको या नहीं पता, पूरे यूट्यूब में N150 जब इंडियन मार्केट में आई थी तो आपके भाई ने इसे लॉन्च किया था। लॉन्च किया था इन द सेंस बजाज की लॉन्चिंग थी 26 तारीख को और मैंने 23 तारीख को इसका रिव्यू वीडियो डाल दिया था। तो बहुत सारे लोगों को लग रहा होगा फेक वीडियो हो सकती है, तो उनको मैंने सीधा सीधा एक हिंट दे दिया कि भैया बाकी आप खुद समझदार हो, आगे आपको बताने की ज़रूरत है नहीं कि भाई बाइक आएगी या फिर नहीं आएगी, ठीक है। तो N one fifty, N one twenty five बहुत जल्द आपको इंडियन मार्केट में देखने को मिलने वाली है। समंदर की कुछ बातें वो आपको मैं बता रहा हूँ, ठीक। बात कर लेते हैं N125 के बारे में। दोस्तों आपको बता दूं N125 में आपको जो डिज़ाइन है वो आपको सेम वैसा ही डिज़ाइन मिलेगा जैसे आपको N160 में मिलता है। जी हाँ, कंपनी सेम वैसा ही डिज़ाइन देने वाली जो कि अपने को N160 में भी मिलता है। आपको बता दूं दोस्तों N125 में भी हमें single channel anti lock braking system देखने को मिलेगा। कारण ये है क्योंकि अभी XT 125 आ गई है और XT 125 में भी आपको पता है दोस्तों single channel anti lock braking system देखने को मिला है। तो बजाज भी अपनी जो N125 है उसमें 110% सिंगल चैनल ABS देने वाली है, जो कि मेरे हिसाब से होना भी चाहिए भाई, ऑब्वियसली बात है, होना चाहिए। दूसरी चीज़ आपको बता दूं दोस्तों N one N one twenty five में भी आपको फुली LED जो प्रोजेक्टर लाइट है वो आपको देखने को मिलेगा। देखिए ऐसा है कि जो N125 का जो डिज़ाइन है आपको सेम वैसा ही डिज़ाइन मिलेगा जैसे आपको N160 and N150 का मिलता है, सेम वही प्रोजेक्टर लाइट भी आपको बाइक में देखने को मिलेगी। तो ये काफ़ी अच्छी बात है भाई, और ये चीज़ होनी भी चाहिए भाई मेरे हिसाब से, क्योंकि बाइक बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है इस रीज़न से। तो फुली डिजिटल मीटर प्लस आपको प्रोजेक्टर लाइट भी देखने को मिलेगा। हाँ, स्पीडोमीटर में सेम वही स्पीडोमीटर मिलेगा जो कि कंपनी ने अभी नया स्पीडोमीटर दे दिया है, सेम वही डिजिटल मीटर जो आपको N one one twenty five में भी देखने को मिलेगा दोस्तों। और जाहिर सी बात है भाई N one twenty five Indian market में बहुत जल्द आएगी। कारण ये है क्योंकि अभी वन वन ट्वेंटी फाइव का जो मार्केट है वो इंडियन मार्केट में काफ़ी ज़्यादा हो चुका है, और आपको पता है दोस्तों अभी तो एक्सट्रीम 125 भी आ गई है, तो जाहिर सी बात है कंपनी इसे भी लॉन्च करेगी, बहुत जल्द लॉन्च करेगी और उसके लिए भी आपको बिल्कुल टाइम, ज़्यादा टाइम नहीं जाएगा। अभी आप देखना मुश्किल से दो महीने के अंदर आपको N one twenty five Indian market में देखने को मिलने वाली है। दोस्तों आपको बता दूं N one twenty five के इंजन के बारे में, N one twenty five में आपको जो इंजन मिलने वाला है बहुत ज़्यादा चांसेस है कि कंपनी उसमें पल्सर 125 वाला जो इंजन है वो यूज़ कर सकती है। ठीक है, हालांकि मैं बता दूं आपको उसके इसके इंजन के बारे में, इंजन हालांकि इसका बहुत ज़्यादा अच्छा होने वाला है। और अगर मैं पावर के बारे में बात करूँ तो इसमें आपको मैक्सिमम पावर में लगभग 12 पी एस के आसपास की पावर मिल सकती है एंड लगभग बाइक में आपको 10 के आसपास का जो न्यूटन मीटर टॉर्क है वो आपको इस बाइक में देखने को मिलेगा, यानी कि जो पावर एंड टॉर्क है दोस्तों वो भी आपको बाइक में मिलेगी। इंजन में आपको four stroke two valve air cooled B S six E twenty norms वाला जो इंजन है वो आपको एन वन ट्वेंटी फाइव में मिलेगा। इसमें दोस्तों किक एंड सेल्फ दोनों आपको मिलेंगे। जी दोस्तों कंपनी इसमें किक एंड सेल्फ दोनों चीज़ देने वाली है, तो ये चीज़ काफ़ी मुझे अच्छी लगी। और जो कि 125 में जाहिर सी बात है 150 में आता है तो एन वन ट्वेंटी फाइव में भी आपको ये दोनों चीज़ देखने को मिलेगी, तो ये भी एक एडवांटेज आपको बाइक में मिलेगा। और मेरे हिसाब से दोस्तों ये चीज़ होनी भी चाहिए, क्योंकि किक कभी-कभी हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल निभाता है। जब बाइक की बैटरी ख़त्म हो जाती है तब कभी-कभी बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभाता है, तो कंपनी जो है किक भी इसमें देने वाली है। बाकी दोस्तों एन वन ट्वेंटी फाइव का जो लॉन्च डेट है मैंने आपको बताया दो महीने के अंदर आपको ये बाइक इंडियन मार्केट में देखने को मिल जाएगी। हालांकि इसका वेट तो काफ़ी दिनों से किया जा रहा है और मैं तो भाई बहुत दिन से वेट कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे एक छोटी बाइक चाहिए, तो मुझे ऐसा लगता है कि N one twenty five I think मेरे लिए एक परफेक्ट बाइक हो सकती है। सो इस वजह से भी दोस्तों मैं इस बाइक का बहुत दिनों से इंतज़ार कर रहा हूँ एंड आई होप कंपनी अब बहुत जल्द इस बाइक को सीरियस लेगी और इंडियन मार्केट में लॉन्च करेगी। बाकी दोस्तों आपको क्या लगता है एन वन ट्वेंटी फाइव आपको चाहिए या फिर नहीं चाहिए? क्या आपको लगता है इस बाइक को इंडियन मार्केट में लॉन्च करना चाहिए फिर नहीं करना चाहिए? आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं। सो उम्मीद करता हूँ एक छोटी सी इंटरेस्टिंग वीडियो अच्छी लगी होगी, अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। लव यू ऑल, जय हिंद, वंदे मातरम।